तो देश के अलग अलग कोनों की तमाम तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे, लेकिन इसी के साथ साथ हम आपको ये भी बताएं कि जो कंफ्यूजन है वो बहुत ज़्यादा है। कंफ्यूजन इस बात को लेकर है कि तिथि कौन सी है। जैसे अगर हम आज की बात करें तो बहुत से लोग आज सप्तमी मना रहे हैं, लेकिन आज अगर हम बंगाली समुदाय की बात करें तो वो लोग आज षष्ठी मना रहे हैं और इसीलिए आज यहाँ माँ की मूर्ति से पर्दा भी उठा है। षष्ठी के दिन पूजा होती है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि बहुत सारे लोगों में ये भी कंफ्यूजन है कि फिर अगर आज षष्ठी है तो फिर अष्टमी किस दिन है, यानी कि कन्या पूजन किस दिन होगा, और जो लोग नवमी के दिन पूजन करते हैं आ, वो किस दिन करेंगे, क्या वो ग्यारह तारीख को करेंगे या फिर बारह तारीख को करेंगे, लेकिन बारह तारीख को फिर दशहरा पड़ रहा है। तो ये सारी कंफ्यूजन है जिससे पर्दा उठाने की कोशिश आज हम करेंगे, जिसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस दिन कैसे पूजा होनी है। तो हमारे साथ इस वक्त तमाम खास मेहमान जुड़ चुके हैं, मैं परिचय करा देती हूं और उसके बाद जो कंफ्यूजन और दुविधा है उसे क्लियर करने की कोशिश आज हम करेंगे अपना हमारे इस कार्यक्रम में। हमारे साथ इस वक्त सुमित्रा जी मौजूद हैं, हमारे साथ राज मिश्रा जी मौजूद हैं, पंडित दिवाकर त्रिपाठी जी हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही साथ भारद्वाज जी हमारे साथ हैं। जैसे माँ दुर्गा के आगमन का दिन है, आज हम षष्ठी मना रहे हैं, वो भी एक कंफ्यूजन है। अगर हम माँ दुर्गा की उपासना के दिनों की बात करें तो उसमें भी बहुत कंफ्यूजन है। फिर उसमें ये भी कंफ्यूजन है कि आ, कुमारी पूजा किस दिन होगी, उसमें ये कंफ्यूजन भी है कि सिंदूर खेला किस दिन होगा। इसको भी थोड़ा सा क्लियर कीजिए।
देखिए नवजोत जी, आज अगर मैं बात करूं कि अगर हम डिसाइड करते हैं कि आज सप्तमी हम बनाएंगे कि षष्ठी, कल भी हम इसी विषय पे चर्चा कर रहे थे, तो जब हम काल रात्रि की जब बात करते हैं और अगर हम शक्ति की उपासना की बात करते हैं, अब हम इसको उपासना को कब करने वाले हैं? यूजुअली रात को ही करेंगे। अब अगर आप लॉजिकली सोचिए कि आज रात में अगर वो शक्ति की उपासना कर रहे हैं तो उनको तो सप्तमी की तिथि आज की मिलेगी, लेकिन अगर मान लेते कल को सप्तमी अगर अपने मानते हैं तो कल रात में जब वो शक्ति की उपासना, काल रात्रि की उपासना के लिए जो मंत्र है ओम काली का, काल रात्रे नमः, इसका अगर वो मंत्र जाप करते हैं, जो साधक लोग हैं जो मंत्र साधना कर रहे हैं, तो उनको तो सप्तमी की तिथि नहीं मिल रही है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए कि हम सिर्फ माँ की प्रार्थना आराधना कर रहे हैं या हम शक्ति की उपासना कर रहे हैं। तो उपासना जो कर रहे होते हैं, जो मंत्रों का उच्चारण कर रहे होते हैं, उनके लिए जिस समय वो बैठ के मंत्र का उच्चारण कर रहे हैं वो तिथि इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर वो रात में बैठ के मंत्र उच्चारण कर रहे हैं तो उस समय उनको क्या तिथि मिल रही है, इस पे ध्यान देना बहुत जरूरी हो जाता है उन लोगों के लिए। बट अगर जनरली जैसे हम लोग बोलेंगे, हमारे, मैं तो कलकत्ता से ही हूँ, आपके यहाँ संवाददाताओं ने बोला कि काफी जगह में आज षष्ठी की पूजा हुई है, काफी सारे पंडाल के आज पर्दा खोला गया है, लेकिन सप्तमी को महासप्तमी, महाअष्टमी और महानवमी, ये तीनों को तीनों दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप मेरे से पूछें तो पंचांग के हिसाब से बिल्कुल पंडित जी ने एकदम सही बोला कि आज दोपहर से शुरू हो रहा है और कल दोपहर में खत्म हो रहा है, तो वो बीच में एक थोड़ा डाइसी का पोजीशन आ जा रहा है। लेकिन ये सबसे सेफ एंड पे तो यही है कि जिस दिन हम नवमी मान रहे हैं, जैसे आज अगर सप्तमी मान रहे हैं, कल अष्टमी और परसों नवमी, तो नवमी वाले दिन हम कन्या पूजन कर सकते हैं और कन्या को खिला सकते हैं, उसमें कोई आंट नहीं है।
अब कल में जब वो तिथि स्टार्ट हो रही है लेटर ऑन, तो हम जब वो हवन पूजा जब कर रहे हैं, जो हम जो मंत्रों की आहुति दे रहे हैं, उस समय अगर हमको वो तिथि नहीं मिल रही है तो उस तिथि से रिलेटेड जो योग संयोग की जो हम बात कर रहे हैं या उससे रिलेटेड जो आध्यात्मिक हमको जो बेनिफिट चाहिए या ऊर्जा चाहिए वो हमको उस टाइम नहीं मिल पा रही है, क्योंकि उस टाइम वो संयोग नहीं बन रहा है। तो मेरे से अगर आप पूछोगे तो मैं तो आज को ही सप्तमी मानूंगी, क्योंकि आज काल रात्रि माँ की उपासना हो रही है और मंत्रों का उच्चारण ज्यादातर रात में ही होगा।
जी जी बिल्कुल। जी जी, आप कह रहे हैं कि आज सप्तमी है माँ दुर्गा की आराधना के लिए, लेकिन दुर्गा पंडालों में और कोलकाता और पूरे बंगाल की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आज षष्ठी पूजा ही सुबह हुई है। अब देखिए, इस हिसाब से हम ये मान के चल रहे हैं कि जो सप्तमी को माँ का भोग लगता है या फिर वितरित किया जाता है भोग, वो फिर कल सुबह होगा। इसी के साथ साथ भोग का महत्व भी बताइए और साथ ही साथ ये बताइए कि क्या खास होता है सप्तमी में अगर हम दुर्गा पूजा की बात करें।
क्या खास होगा सप्तमी में, ये पूछ रहे हैं आप? जी, सप्तमी एक्चुअली माँ कालरात्रि का दिन है। अगर आप नौ दुर्गा को अगर समझे तो ये नौ ग्रहों से एसोसिएटेड है। तो अगर हम हर दिन जो एक एक देवी की जब उपासना आराधना जब कर रहे होते तो कहीं ना कहीं हम लास्ट देवी की जब उपासना कर रहे होते ना, उस दिन हमारी सारी साधनाएं पूरी होती है और माँ हमें मोक्ष के मार्ग पर अग्रसर करती है। तो हर दिन का एक महत्व है। अगर चंद्रमा चंद्रमा की बात करें तो उनतीस पॉइंट पाँच डेज में वो पूरा अपना सर्कल कंप्लीट करता है। इसलिए क्या होता है, तिथि कई बार क्या होती है, छोटी हो जाती है, माने ट्वेल्व टू फिफ्टीन आवर्स की भी हो जाती है। तो पर डे है ट्वेंटी फोर आवर्स का, तो बारह से पंद्रह घंटे का जैसे ही ट्रांजिट होता है तो वहां पे जाकर हो जा रही है गड़बड़। अब अगर बात करेंगे सप्तमी की भोग की और उपासना की, तो जब सप्तमी की जो महासप्तमी जो आज से जो मेन पूजा शुरू होती है वो माँ काल रात्रि की है। तो काल मतलब वह मृत्यु और रात्रि मतलब वह अंधकार को मिटाना या रात्रि डार्कनेस को मिटाना। तो माँ की मेन आराधना पूजा तो आज रात में ही होती है। इसलिए क्या है, सप्तमी की जो पूजा जो आपने बोला भी कलकत्ता में भी जो होगी वो आज रात में ही होगी, बिल्कुल ठीक बोला आपने। उसका कारण ये है क्योंकि हम वो काल रात्रि के उस मुहूर्त का यूज करना चाह रहे हैं उस टाइम को। इसलिए क्या है, वो गणेश जी की भी पूजा होगी उस समय और माता की भी पूजा होगी, ये सारी चीजों की पूजा लेकिन आज ही होगी। अब अगर प्रसाद की बात करें तो माँ को सबसे इम्पोर्टेंट है कि आज गुड़ चढ़ाया जाता है, लाल फूल चढ़ाया जाता है और चीनी भी चढ़ा सकते हैं और नारियल भी चढ़ाया जाता है। तो आज जो महा जो सप्तमी की जो पूजा होती है, ये सारी विशेष चीजें तो माँ को जरूर चढ़ाई जाती है। अब जो लोग रात में माँ की साधना करते हैं वो लोग काला मिर्च, चना और लाल फूल जरूर चढ़ाते हैं। तो ये इतनी चीजें तो जरूर चढ़ाते हैं और मांस मदिरा नहीं खाई जाती है। और इम्पोर्टेंट ये होता है कि जितने भी नवरात्रों के नौ दिन होते हैं उसमें हमें क्रोध नहीं करना है और कोई नकारात्मक भावनाओं को अपने अंदर नहीं लाना है किसी से भी रिलेटेड।
जी
और आज बहुत साफ सफाई मेंटेन करना पड़ता है। अब आप बंगाली लोगों के घर आप जाएंगे तो ऐसे तो वो नॉनवेज खाते हैं, बट अभी वो बिल्कुल प्योरिटी के साथ रहेंगे।
बिल्कुल।
जो मेन साधना कर रहे हैं उनके पुरोहित भी फुल वेजिटेरियन रहते हैं।
हम्म
तो प्योरिटी is very important. स्वच्छता और मांस मदिरा एकदम वो नहीं खाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और अब आपने उसी का जिक्र किया है।
बिल्कुल आपने उसी का जिक्र किया है। तो इसी पंडाल की अब आपने सप्तमी को बहुत अच्छे से बताया कि कैसे भोग और कैसे आ, पूजा होती है। तो यही कि अगर मैं आपको कल की खास बात बताऊं, बहुत इंपॉर्टेंट दिन होता है सप्तमी का। ये दिन वो होता है जब सुबह सुबह दो तरह के भोग तैयार किए जाते हैं। एक वो भोग होता है जो कि माँ को अर्पित किया जाता है और वो भोग खास तौर पर सिर्फ और सिर्फ महिलाएं ही बनाती हैं और उसमें शुद्धता का विशेष ख्याल रखा जाता है। नए कपड़े, नए वस्त्र उनके होने चाहिए। और उसी के साथ साथ जो दूसरा भोग होता है वो यहाँ पर लोगों को वितरित किया जाता है प्रसाद के तौर पर। तो काली मंदिर का सबसे फेमस चीज़ यही है कि सप्तमी के दिन लोग सुबह यहाँ पर ज़रूर आते हैं और यहाँ पर भोग का आनंद भी लेते हैं और माँ का आशीर्वाद भी लेते हैं। जी जी चलिए, तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़े और आपने बहुत अच्छे तरीके से समझाया और इसको क्लियर कर दिया क्योंकि कंफ्यूजन की स्थिति बहुत ज़्यादा है। तो बिल्कुल अच्छे तरीके से आपने क्लियर किया है कि अष्टमी अगर आपको करनी है, कन्या पूजन अष्टमी का ग्यारह तारीख को और नवमी का बारह तारीख को होगा और उसका समय के हिसाब से आपने इस पूरे कंफ्यूजन को क्लियर किया है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारी इस खास पेशकश में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन सीआर पार्क से आपको मैं दुर्गा पूजा के सारे रंग दिखाती रहूंगी लगातार, क्योंकि उत्सव मतलब गुड न्यूज टुडे और दस दिन तक गुड न्यूज टुडे पर ये महा उत्सव लगातार जारी है।